ओम श्यंति, हम सभी इस्मर्ति स्वरूप होकर अपनी स्थिती को बहुत महान बनाएं, बाबा में आकर हमें इन इस्मर्तियां दिलाई हैं और जगा दिया है हमारी चेतना को, जगा दिया है हमारी इनर फिलिंस को, जगा याद करें, बाबा ने हमें याद दिलाया, तुम कल्प व्रक्ष की जड़े हो, जड़ों के द्वारा ही हम सब जानते हैं, जड़ों के द्वारा ही व्रक्ष को भोजन पानी सब कुछ जाता है, हम जड़े हैं, हमारे द्वारा ही पूरे कल्प व्रक्ष को शक्तियां जाती हैं, हमारे संकल्पों की एनर्जी पूरे कल्प व्रक्ष में फैलती हैं, जर आपना एक चित्र बनाएं, एक विजन बनाएं, मेरे सिर के उपर ही कल्प व्रक्ष खड़ा हैं, और मेरी जो भी स्थिती है, मेरे जो भी संकल्प हैं, अथवा मेरी जैसी प्योरिटी है और योग है, उस सब के वाइब्रेशन्स इस पूरे कल्प व्रक्ष में फैल रहे हैं, एक एक साखा को जाते हैं, और अगर हम निगेटिव सोचते हैं, तो ये निगेटिव एनर्जी भी ऐसे ही संपूर्ण कल्प व्रक्ष में फैल जाती है, हमारी प्योरिटी की पावर, सभी आत्माओं को सत्यकर्प करने का बल देती है, उन्हें निस्पाव बनाती है, तो हम में से बहुत सारी आत्माएं, देवकुल की महान आत्माएं कल्प व्रक्ष की जड़े हैं, और बाकी सारा सोधिये वन्स और चंदर वन्स कल्प व्रक्ष का तना है, तो हमें अपनी स्थिती पर बहुत ध्यान देना चाहिए, हमारी स्थिती साधारन रूप से नभी हमें महान कर तव्य करने हैं, हमारा जनम ही महानकारियों के लिए हुआ है, इसलिए इस स्मर्ती में सदा रहना है, कि मैं एक जिम्मेदार आत्मा हूँ, मैं साधारन नहीं हूँ, इसलिए न तो मेरे अंदर अलवेलापन होना चाहिए, न व्यार्थ और साधारन विचारों म जाने क्या एक निचुरल संस्कार, हम अपने विचारों को महान बनाएं, अपने कारियों को महान बनाएं, जितने विचार महान होंगे, उतना ही हमारा जेवन महान होगा, हमारी इस्थिती महान होगी, और विचार करें, जड़ें हमेशा अंडर ग्राउंड होती हैं, मित्त में होती हैं और महिमा होती है फूलों की और फलों की पर महत्तो सारा है जडों का अकर्शन होता है फूलों की तरफ फलों की तरफ हम भी जडे हैं हम अंडर ग्राउंड हैं हमें अपनी महिमा की कामना होनी ही नहीं चाहिए क्योंकि जडों की महिमा नहीं होती है जड़े तो इस्तंब होती हैं जो पूरे व्रक्स का सहारा होती हैं जड़े अगर बाहर निकलने लगें किसी पोधे की तो लोग उन्हें काट डालते उनकी दवाई बना लेते हैं और इससे पेड कमजोर हो सकता है हम मानचान की इच्छा से परे स्रेश्ट स्वमान में इस्तित रहें और याद रखें हमें तो स्वयम भगवान सम्मान दे रहा है मनुस्यों से मान लेकर क्या करेंगे तो आज सारा दिन हम इस स्वमान में रहेंगे मैं कल्प रक्स की जड हूँ जडों में हूँ बिल्कुल जड हूँ मैं और मेरे द्वारा पूरे कल्प रक्स को भोजन जाता है और बीच बीच में ये वीजन बनाएंगे कि मेरे सिर के ऊपर ही कल्प रक्स है और मेरी योग की तरंगें मेरी आत्मा की शक्तियां पवित्र मन के पवित्र वाइब्रेशन्स जैसे पूरे कल्प रक्स में फैल रहे हैं बहुत संदरन भूती होगी इससे नेचुरल रूप से सेवा होती रहेगी हर घंटे में एक बार अपने सिर के ऊपर इस कल्प रक्स को निहा रहे हैं और पूरे कल्प रक्स को सरेस्ट वाइब्रेशन्स देते रहें ओम स्यंति